श्री केदार नाथ धाम हिंदु धर्म के पवित्र तिर्थ नगरी हिमालय की गोद में मंदाकिनी और सरस्वती के संगम परस्थित है वर्ष 2013 दे आई भयाव आपदा से इस तिर्थ नगरी को भारी तबाही का सामना करना पड़ा ये द्रिश्य उननीसवी सदी का है जब मंदिर का गरीमामय रूप दूर से ही दर्शित होता था इसके पीछे की उँची बरफीली पहाड़ियां द्रिश्य की भव्यता को और बढ़ाती थी फिर धीरे धीरे इसके चारो ओर अनियोजित इमारते बन गई और मंदिर मानो कहीं छिप सा गया वर्श 2017 में माननिय प्रधान मंत्री जी स्वयम श्री केदारनाथ धाम आये एवं धाम के आध्यात्मिक गौरव और दिव्य स्वरूप को पुना स्थापित करने के लिए श्री केदारनाथ धाम पुनर निर्माण योजना की परिकल्पना की यहां की रूची प्रकूती प्रभूती का नुसार ही इसका पुनर निर्माण किया जाए उसमें आध्युनिकता होगी लेकिन उसकी आत्मा वही होगी जो सदियों से केदार की धर्ती ने अपने अभीतर संजोय रखा हुए ऐसा पुनर निर्मान करने की दिशा में इसका काम होगा इस परिकल्पना के आधार पर सबे हिद धारकों की भागिदारी से परियावरणिय संतुलन बनाते हुए एक महायोजना तयार की गई थी गौरी कुंड से 16 किलोमीटर दूर पैदल मार्क पर स्थित धाम में इस पैमाने की परियोजना को क्रियानवित करना इसके लिए निर्मान सामगरी जुटाना दुश्वार मौसम और विशम भौगुलिक परिस्थितियों के बीच एक बड़ी चुनावती थी मंदिर तक पहुँच मार्क का निर्मान पहले कारे के रूप में लिया गया आपदा से पहले मंदिर परिसर में 10 फीट संक्रे गलियारे में स्थित कई भवन शतिग्रस्त हो गये थे और 30,000 टन मलबा चारों और फैल गया था इस मलबे को 840 फीट सीढ़ी दार मंदिर गलियारे के रूप में विक्सित किया गया इसका निर्मान क्षित्रिय कारिगरों द्वारा 20,000 स्थानिय उपलब्ध पत्थरों का उपयोग करके किया गया दो नदियों के संगम पर स्थित इस 104 फीट व्यास वाले आगमन प्लाजा का निर्मान वृत्ताकार रोप में 51,000 स्थानिय पत्थरों का उप्योग करके किया गया है वहीं मंदर प्लाजा का नर्माण 4,340 वर्ग मीटर क्षेत्र में 15,200 स्थानिय पत्थरों से किया गया है बाढ़ से सरस्वती और मंदाकिनी नदी के किनारों के साथ भागई भूमी के पुनर ग्रहान तथा बहुस्तरिय बाढ़ सुरक्षा कर मंदर परिसर को एक द्वीप के रूप में बहाल करने के लिए दोनों नदीयों पर बाढ़ सुरक्षा दिवारों का निर्माण कार्य किया गया आपदा से क्षती ग्रस्त हो गए तिर्थ पुरोहितों के आवासों के पुनर निर्माण का कार्य चौते कार्य के रूप में लिया गया चरण बद्ध तरीके से तिर्थ पुरोहितों के घरों का निर्मान स्थानिय पत्थर, लकडी और ढलवा छत उपयोग कर स्थानिय स्थापत्य शैली द्वाना किया जा रहा है पाँच्वे कारे के रूप में आपदा से खृति ग्रस्त ख्रियादी गुरू शंकराचार्य समाधी के पुनर्मान को लिया गया समाधी तक पहुँचने के लिए ये भूमिगत रचना, जिसमें समारकियत दिवारों के बीच चल कर जाना, तिर्थी यात्रियों को एक अनूठी यात्रा का अनुभव प्रदान करता है मूर्ती के दर्शन कर चिंतन पत पर चलते हुए, ये यात्रा परवतों और विहंगम द्रिश्यों के दर्शन के साथ समाध्त होती है इन पांच कारियों का लोकारपन आज किया जा रहा है इसी के साथ लगभग 185 करोड की लागत से निर्मित हो रहे विविन्न विकासकारियों का श्रिलान्यास भी किया जा रहा है जिनमें प्रमुक है मंदाकीनी एवं सरस्वती नदियों के तट पर स्नान और धार्मिक अनुस्थानों को सुगम करने हेतू विशाल संगम घाट का निर्माण धाम में यात्रियों के सुविधार्थ यात्री सुविधा केंद्र रेंग शेल्टर जल्पान ग्रे आदी का निर्माण कुशल तिर्थक्षेत्र प्रबंधन हेतू पुलिस स्टेशन एवं कमांड एवं कंट्रोल सेंटर का निर्माण किसी भी अप्रिय घटना एवं विशम भौगोलिक परिस्तितियों में यात्रियों को चिकित्सा सेवाएं उपलब्ध कराने के लिए एक अत्याधुनिक चिकित्साले का निर्माण किया जा रहा है जिसमें आपात कालिन सेवाएं आपरेशन थीएटर आईसी यू आदी की सुविधा होंगी ये निर्माण योजना मात्र बहुतिक सुविधाओं को ध्यान में रखकर नहीं वरन इस थल की लौकिक वत्तिर्थ यात्रियों की आंतरिक उर्जा को पुनह जागरित करने का एक प्रयास है